हालो दोस्त ये वीडियो सालू सर्माजी के नाम उन्हें एक क्वेचन पुछा है चलिए देखेंगे तभी बात करेंगे वीडियो को आगे बढ़ाएंगे इन्होंने बोला है बाकी या बाकी जोन का कब आएगा तीन मिनट पहले और तीन मिनट में मैं थमनेल बनाया वीडिय बना रहा हूं कुछ लोग कर रहे हैं कि मैंने लॉजिक सही दिया है कुछ लोग कर रहे हैं कि 120 में रिजल्ट आया था पहले ही मालूम हो गया था लेकिन जब भी पेपर ओफिसेल वेबसाइट पर आती है उसमें कटाप अगर 40 दिखा रहा है और 40 ही मिनिमम चाहिए यूर क तो बिल्कुल आप यही बोलेंगे कि रिजल्ट सव में है कोई भी बोलेगा पढ़ने वाला हाला कि जो एकजाम दिया है उसने कोश्चन देखा होगा वो अलग बात है उनकी अलग प्रोसेस होगी लेकिन रेलवे ने इतनी छोटी सी मिश्टेक को इतना बड़ा बना दिया कि सभी लोगों में confusion हुआ अब क्या हो रहा है कि बाकी RRB चेनई और बंगलोर कि दोनों को देखके अपनी रिजल्ट सुधार में लगे हैं अब रिजल्ट आज सायद नहीं आए एक आदार रारबी जिनका सुधार जाए क्योंकि अब ताइम हो गया है बहुत 9 बज गया ह टुमोरो यानि कल से रिजल्ट आएगा रिजल्ट तो आज ही publish हो जाता है जनरली होता क्या है कि सभी RRB एक ही दिन रिजल्ट publish करते हैं कुछ गुरखपूर जैसे छोड़के क्योंकि ऐसे होता है इसलिए है कि सभी लोगों को पता चल जाए एक साथ रिजल्ट का decision होता है यही भर जारी हो जाए ऐसा होता है लेकिन इस पर क्या हुआ दो RRB के आने ही पता चला कि सुभा रिजल्ट आया बाद में declare हो गया तो पूरी कहानी अगर देखेंगे वीडियो का तो सारचीजे आपको पता चल जाएगा लेकिन अभी क्या है रिजल्ट अब सुधार होग हम टाइम के हिसाब से चलेंगे दखेंगा टाइम के हिसाब से अगर चले तो चैने में 11 Бच 14 मिनट पर लोगों से ये घ्षा रहते हैं ते Спर होगा देखें यह रिजल्ट जब होई तो क्योश में क्या किया किसी को नहीं पता लेकिन यहां प्येपर में दखें JWS का एसी का, एस्टी का, ओबीसी का, एड़ब्लू एस का cut-up यह था, यहां से कुछ नहीं पता चलता कि यह 100 में है, कि 1.500 में है, या 300 में है, या 120 में है, कोई नहीं बता सकता, हो सकता है कि कोई लोग कम में हैं, लाए हों, कुछ लाए हों, बहुत अलग-अलग condition हो, railway यह भी notification ज दिख गया था, एक service band में 40 EUR का cut-up दिखा रहा है, यानि अब जब notification पढ़ेंगे, तो EUR के लिए minimum 40% चाहिए नंबर, और एक cut-up कोई भी देखेगा, तो यह बोलेगा कि यह cut-up 100 में दिया हुआ है, अब इधर क्या है, बूच भूल जाईए, और इधर ऐसा नहीं है, कि 100 म 49 नहीं आ सकता, 100 में 48 नहीं आ सकता, 100 में 56 नहीं आ सकता, 100 में 33 नहीं आ सकता है, सब आ सकता है, इसलिए इस पर किसको confusion ही नहीं जाएगा, railway की जो official document है, कोई भी देखेगा, कि यहाँ इन्होंने यह cut-up का minimum qualify पूरा किया है, यानि 40 लाया है, तो यह cut-up बिलकुल handed में है, औ और handed में इस लिए कि 1000 नहीं, 10,000 परसेंट यह result handed में है, लेकिन कुछ लोग बंगलोर में 71 देके, उसको बोले कि convert करेंगे 120 में, 100 केक्टर में, तो यह 84% हो जाएगा, इतना जादा नहीं जाएगा, वो individual calculation हो सकती है, लेकिन जब RRB कोई भी website पे official data यह देता है, तो सब लो जो railway की notification के हिसाब से minimum required है, अब इसी result को दुबारा देखिए, जब क्या हुआ, जब result की बारी आई, तो result के बाद क्या हुआ, एक पले आया, cancellation का, तो cancellation के बारे में result आया, कि cancel हो गया, और फिर साम को result आई, 6 बज़ के 31 मिनट और उसके 7 बज़े के something में, इस result में देखिए, चेन ही का क्या किया है, RRB ने जब result चेंज किया, तो देखिए, ईवार का तो वही रह गया, एसी का, यह था, 49.15, इसको घटा के 48.96 किया, यह गलती, दूसरी गलती यहां देखिए, जब इधर एक सर्विसमेन में आएंगे, तो यह देखिए, cut-up जो 40 यहां दिखा रहा पिछले में, यहां पर दिखा रहा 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 30, यह दिखा रहा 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 30, यह सारा cut-up पहले 100 के टर्में था, इसको 120 के टर्में convert किया, यानि गलती RRB ने क्या किया है, इसको समझेगा, सबसे पह दूसरी example मैं दिलाता हूँ LPCBT2 part B 75 number के question थे इसमें भी railway ने गलती कर दिया था 75 में ही answer दे दिया उसके बाद इसको correct करके क्या किया इसको 100 के term में ले गया और 100 के term में ले गया तो final इसको 100 के term में result दिया हलाकी railway के पास अधिकार है किसी में result दे लेकिन ऐसा अधिकार नहीं है कि normal category को 100 में दे और एक service man को 120 में दे या इधर 100 में दे और इधर 120 में दे ऐसा अधिकार नहीं है किसी के पास result जो भी बनती है similar बनती है सारा procedure similar होता है यह mistake railway से हो गया और railway को डालने में हो गया हलाकी result TCS बनाता है जो exam conducting agency होती है लेकिन उस result को publish और check या website पे जालने से पहले स्कूटनिक बगेरा कौन करता है RRB किया है पहली जब सूबा की result आई थी तो एक और update बता दू देखिए जब दोपर के correct होके result आई तो यहां लीक दिया गया out of 120 है लेकिन जब सूबा की result आप ही देखेंगे आप ही खुद देखिए यहां जब सूबा की result थी 11 बच के जो 500 में है या 120 में है या percentage based है तो मैंने क्या बोला था 99.999% क्यों है 100 में है क्यों क्योंकि जब UR की criteria 40% चाहिए उतना ही यह दिया है तो 120 में तो यह candidate क्वालिफाई ही नहीं होगा कोई तो बिल्कुल सिंपल सी बात है कोई भी बोलेगा 100 में है लेकिन कुछ लोग को है कि 100 में नहीं था वह सही अब हुआ जब यह result को इसको 40 को बढ़ा के कब किया 40 को बढ़ा के इन्होंने कहां ला दिया देख लीजे 40 को बढ़ा के इन्होंने 49 पे लाया तब यह result जाके एक दम बिल्कुल 120 में हुआ या यानि RRB ने यह गलती किया कि एक ही result को double meaning बना दिया double meaning इसल यह क्या बाकी RRB का result अब सुधार में चला गया और उर बब्लिस नहीं होगा चेलनी और बंगलोरी का ऐसी के तैसी तो हो जी गया इन्होंने जो result पब्लिस किया वो गलती हो ही गया तो क्या बाकी 19 RRB भी यही करें तो 19 RRB के पास गया होगा फोन अपने result को रखिए रोक कल publish किजिएगा या जब सुधार हो जाएगा तब publish किजिएगा आज साम हो या आज तो साम गया अब कल ही result आएगा अब देखिए कल वेट करते हैं कौन से RRB का कितना सुधार के पास आता है और देख लिजेगा मैं ये save करके रखा हूँ आपके result है साम वाला result में क्या difference हुआ और अभी जो website पे सब भी आएगा उसमें लिख के आएगा कि ये result 120 में है क्योंकि जब वीडियो बनती है तो railway के पास भी कई ने सुचना जाता है या उनके अधिकारी के पास phone जाता है कि ये देखिए आपका result आपने कैसे बनाया है ये इतनी बड़ी गलती है तो चलिए इसको हम हटाते हैं इसे इस वीडियो को खत्म करते हैं तो बाकी RRB के result आपका कब आएगा कल आएगा थैंक्यू धन्यवाद